Hello students, welcome back to Unionpathsala. कैसे हैं आप सब? मैं हितांशी त्रिवेदी। हम पढ़ रहे थे class twelfth biology का second chapter sexual reproduction in flowering plants, जिसमें हमने फ्लावर का स्ट्रक्चर पढ़ लिया है, मेल सेक्स ऑर्गन पढ़ लिया है और हमने स्टार्ट किया था फीमेल सेक्स ऑर्गन, ठीक है, जिसमें हमने कार्पेल और पिस्टिल, जो कि एक फ्लावर का फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है, उसका स्ट्रक्चर पढ़ लिया था कि एक कार्पेल और पिस्टिल स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी से मिलकर बनता है, ठीक है। और ओवरी में पाया जाता है Ovule, जिसमें बनता है फीमेल गैमीट। ओके, तो आज इसी Ovule के स्ट्रक्चर के बारे में हम पढ़ेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं Ovule के बारे में। तो ये आप देख रहे हो, ये है एक कार्पेल या पिस्टिल। तो सबसे पहला पार्ट जो आपको ये दिख रहा है, सबसे पहला पार्ट जो आपको दिख रहा है ये क्या है? ये है स्टिग्मा। ओके, देन ये जो सेकंड पार्ट आपको दिख रहा है ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर स्टिग्मा के बाद कौन सा है? ये है स्टाइल। ओके, देन सबसे नीचे आ जाता है ओवरी, ठीक है। अब इसी ओवरी में पाया जाता है Ovule. ओके, ये Ovule जो है ना, ये Ovule ओवरी से डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं रहता है, ठीक है। Ovule ओवरी से एक स्ट्रक्चर के थ्रू कनेक्टेड रहता है, ठीक है। तो ये आप देख रहे हो कि एक डंडे जैसा स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये Ovule से निकलता हुआ डंडे जैसा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। ये स्ट्रक्चर है फ्यूनिकल, ठीक है, जो कि Ovule को ओवरी से कनेक्ट करता है। ओके, अब ये फ्यूनिकल भी जो है वो डायरेक्टली ओवरी से कनेक्टेड नहीं है, ये भी जाके एक स्ट्रक्चर से कनेक्टेड रहता है। ये देखो, यहाँ पर एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, ठीक है, है ना। अब इस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं प्लेसेंटा। ओके, तो Ovule फ्यूनिकल के थ्रू, प्लेसेंटा के थ्रू ओवरी से कनेक्टेड होता है, डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं रहता है। अब ये Ovule फ्यूनिकल से जिस पॉइंट पर कनेक्टेड रहता है, ठीक है, ये जो पॉइंट है, जिस पॉइंट पर Ovule फ्यूनिकल से कनेक्टेड है, इस पॉइंट को हम क्या कहते हैं? इस पॉइंट को कहते हैं हिलम। ओके, Ovule जिस पॉइंट पर फ्यूनिकल से कनेक्टेड रहता है उस पॉइंट को हम कहते हैं हिलम। अब आप देख रहे होगे कि Ovule के बगल में मैंने ब्रैकेट में लिखा है Megasporangium.
आपको याद होगा जब हम मेल सेक्स ऑर्गन में पॉलन ग्रेन के फॉर्मेशन के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने देखा था कि एंथर में माइक्रोस्पोरेंजियम पाए जाते हैं, ठीक है। उन्हीं माइक्रोस्पोरेंजियम में माइक्रोस्पोर्स बनते हैं जो कि आगे जाके पॉलन ग्रेन्स में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है। तो माइक्रोस्पोरेंजियम क्या था? मैंने बोला था आपको कि जब माइक्रो की बात आए, जब माइक्रो की बात आए तो समझ लेना कि पॉलन ग्रेन की बात हो रही है, ओके। वैसे ही जब यहाँ पर मेगा की बात आए तो समझ लेना कि फीमेल गैमीट की बात हो रही है, यानी एग की बात हो रही है, ओके। तो Megasporangium मतलब क्या हो गया? स्पोरेंजियम मतलब हो गया एक चेम्बर जहां पर मेगा स्पोर बनेंगे। तो Ovule क्या है? Ovule है Megasporangium, ठीक है। इसी में Ovule में बनेंगे मेगा स्पोर, जो कि फीमेल गैमीट कह सकते हैं आप इसे, मेगा स्पोर कह सकते हो या फीमेल गैमीट कह सकते हो, ठीक है। तो Ovule हो गया Megasporangium, मेगा स्पोर को बनाने वाला एक चेम्बर, ठीक है, एक चेम्बर जिसमें मेगा स्पोर बनेंगे, ठीक है। Ovule हो गया Megasporangium. अब मैंने ये भी बताया था कि ये ओवरी जो है आगे जाके फ्रूट बनता है और Ovule जो है आगे जाके सीड बनता है, ठीक है। ये देखो, ये है एक Ovule का स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर आपकी बुक में दिया हुआ है, है ना। पढ़ते हैं Ovule के स्ट्रक्चर के बारे में, ओके। तो सबसे पहला पार्ट तो हो गया Ovule का फ्यूनिकल, ओके। फ्यूनिकल क्या है? Stalk of ovule by which it remains attach to placenta. Ovule से निकला हुआ स्टॉक, ये देखो, ये है फ्यूनिकल, Ovule से निकला हुआ स्टॉक जो कि प्लेसेंटा से अटैच्ड है, ठीक है। तो ये हो गया फ्यूनिकल। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है hilum. Junction between, junction between ovule and funicle और the point of attachment of funiculus to the body of ovule. Simple बात है, हिलम क्या हो गया? Ovule और फ्यूनिकल के बीच का जंक्शन या Ovule और फ्यूनिकल को कनेक्ट करने वाला पॉइंट, ठीक है। Ovule और फ्यूनिकल को कनेक्ट करने वाला पॉइंट हिलम, ओके। फिर आता है इंटेग्यूमेंट। इंटेग्यूमेंट क्या है? ये देखो, ये स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, ये तो एक Ovule का स्ट्रक्चर हो गया। अब ये देखो, ये जो लेयर्स आपको दिख रही है, इनर इंटेग्यूमेंट, आउटर इंटेग्यूमेंट, ये वाली लेयर, ये वाली लेयर, ठीक है। ये इंटेग्यूमेंट्स किस लिए हैं? इंटेग्यूमेंट्स इस Ovule को ना प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। Ovule क्या बनता है आगे जाके? सीड बनता है, ठीक है। तो सीड की भी तो एक प्रोटेक्टिव कवरिंग होनी चाहिए, ठीक है। सीड की भी एक प्रोटेक्टिव कवरिंग होनी चाहिए। तो सीड इंटेग्यूमेंट्स जो होते हैं ना, वो सीड कवर का काम करते हैं आगे जाके। ओके, ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं Ovule को। ठीक है, इंटेग्यूमेंट का क्या काम हो गया? Ovule को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है ना, one or more protective envelope surrounding the body of ovule. ठीक है, इंटेग्यूमेंट किस लिए है? Ovule को प्रोटेक्ट करने के लिए। फिर आ गया माइक्रोपाइल, पोर और passage present at the tip of ovule where the integument is absent. ये देखो, इस पॉइंट की बात हो रही है, माइक्रोपाइल एंड, जहाँ पर इंटेग्यूमेंट एब्सेंट है। अब यहाँ पर इंटेग्यूमेंट एब्सेंट क्यों है, ये हम यहाँ से समझेंगे। ये देखो, ये हो गया स्टिग्मा, यहीं पर एंथर से रिलीज्ड हुए पॉलन ग्रेन्स जो है आकर लैंड करेंगे। ठीक है, स्टिग्मा पर पॉलन ग्रेन्स आकर लैंड करेंगे। अब ये पॉलन ग्रेन्स यहाँ पर क्या करेंगे ना, पॉलन ट्यूब बनाएँगे। ठीक है, पॉलन ग्रेन्स यहाँ पर लैंड करने के बाद पॉलन ट्यूब बनाएँगे, जो कि ट्यूब इस पूरे रास्ते से होकर गुजरेगी, इस पूरे रास्ते, ठीक है, स्टाइल के थ्रू होकर ओवरी तक पहुंचेगी पॉलन ट्यूब। ठीक है, जो कि पॉलन ग्रेन्स लैंड होने के बाद बनाएँगे। ओके, तो जो पॉलन ट्यूब बनेगी, तो इस Ovule को आप देखो, ये हर तरफ से कवर्ड है, तो कोई एक एंड तो इसका ओपन रहना चाहिए ताकि पॉलन ट्यूब यहाँ से एंटर करे और जो उसके अंदर पॉलन ग्रेन है, मेल गैमीट है जो पॉलन ग्रेन के अंदर, उसे रिलीज कर सके ताकि फर्टिलाइजेशन हो। नहीं समझ आया? बाद में समझ में आ जाएगा जब हम फर्टिलाइजेशन पढ़ेंगे। अभी सिंपली ये समझ लो कि यहाँ पर इंटेग्यूमेंट इसलिए एब्सेंट रहता है ताकि पॉलन ग्रेन्स जो पॉलन ट्यूब बनाते हैं वो पॉलन ट्यूब यहाँ से एंटर हो सके, यहाँ पर मेल गैमीट पहुँच सके फर्टिलाइजेशन के लिए, बस। ठीक है, इतना आप लोग याद रखो। और ये एंड हो गया, ये जो Ovule का ओपन एंड जो होता है ये हो गया माइक्रोपाइल एंड। ठीक है, इसके ऑपोजिट ही प्रेजेंट होता है चैलेजल एंड। ठीक है, माइक्रोपाइल एंड के ऑपोजिट कौन सा एंड प्रेजेंट रहता है? चैलेजल एंड। ओके, अब nucellus, nucellus parenchymatous part of tissue enclosed within the integuments and forms body of ovule, और इसके सेल्स होते हैं टू एन सेल्स। यहाँ पर समझ में आएगा। ये देखो, ये पार्ट है न्यूसेलस। ठीक है, Ovule के अंदर का ये न्यूसेलस जो है ना, यहाँ पर बहुत सारी डिप्लॉइड सेल्स प्रेजेंट रहती है। ठीक है, यहाँ पर बहुत सारी डिप्लॉइड सेल्स प्रेजेंट रहती है। जैसे माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर बहुत सारी diploid microspore mother cell present थी ना, वैसे ही न्यूसेलस Ovule क्या है? Megasporangium, ठीक है। तो यहाँ न्यूसेलस में बहुत सारी डिप्लॉइड सेल्स प्रेजेंट रहती हैं जो कि मेगा स्पोर मदर सेल्स होती हैं, ठीक है। इन्हीं में से एक एक जो सेल होती है ना वो डिवाइड होके आगे जाके एम्ब्रियो सैक बनाती है। ये एम्ब्रियो सैक डेवलपमेंट जब हम पढ़ेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। फिलहाल ये समझ लो कि न्यूसेलस में बहुत सारी सेल्स पाई जाती हैं जो कि डिप्लॉइड होती हैं और इन सेल्स के पास बहुत सारा न्यूट्रिशन होता है, यानी इन सेल्स के पास बहुत सारा भोजन होता है, खाना होता है। किसके लिए? इस एम्ब्रियो सैक के लिए। यहाँ पर जो फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक है, और ये जो एम्ब्रियो बनेगा इसे खाना भी तो प्रोवाइड करना है, तो कौन प्रोवाइड करेगा? न्यूसेलस प्रोवाइड करेगा। ओके, तो समझ गए Ovule के पार्ट्स। हिलम समझ गए Ovule के पार्ट्स। हिलम, हिलम हो गया जो कि Ovule और फ्यूनिकल को कनेक्ट करता है। ये देखो फ्यूनिकल और ये यहाँ से Ovule स्टार्ट है, ठीक है। तो इन दोनों को कनेक्ट करने वाला जो पॉइंट हो गया वो हो गया हिलम। ओके, फ्यूनिकल Ovule से निकला हुआ एक रॉड जैसा स्ट्रक्चर जो कि प्लेसेंटा से कनेक्टेड होता है। प्लेसेंटा किससे कनेक्टेड होती है? ओवरी से, ठीक है। Then आ जाता है माइक्रोपाइल, ओके, और ये हो गया माइक्रोपाइलर पोल, ठीक है। ये माइक्रोपाइल, यहाँ पर इंटेग्यूमेंट एब्सेंट है, ये इसीलिए ओपन है ताकि यहाँ से पॉलन ट्यूब एंटर हो सके, pollen grains male gamete release कर सके, ठीक है, इसीलिए होती है ये एंड ओपन और इस एंड को कहते हैं माइक्रोपाइलर एंड, ठीक है। अब Ovule को आउटर और इनर इंटेग्यूमेंट्स जो होते हैं वो कवर करके रखते हैं। इन इंटेग्यूमेंट्स का काम क्या है? Ovule को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, ठीक है। Then आ गया न्यूसेलस। न्यूसेलस यानी बहुत सारी डिप्लॉइड सेल्स प्रेजेंट रहती है यहाँ पर, जिसके पास बहुत सारा रिजर्व फूड मटेरियल होता है जो कि डेवलपिंग एम्ब्रियो सैक को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है, ठीक है। ये एम्ब्रियो सैक कैसे बनता है ये हम आगे पढ़ेंगे, ओके। फिलहाल आप समझ गए Ovule का स्ट्रक्चर। अब ये Ovule जो है ना बहुत मतलब अलग अलग पोजीशन में प्रेजेंट रहता है एक ओवरी में, ठीक है। ओव्यूल्स एक ओवरी में अलग अलग पोजीशन में प्रेजेंट रहते हैं, उसी के बेसिस पर चार टाइप के Ovule हैं जो आप जान लो, ठीक है। तो सबसे पहला Ovule का टाइप है ऑर्थोट्रोपस, ओके। इस Ovule में क्या होता है, ये कैसा Ovule होता है?
जिसमें माइक्रोपाइल, चैलेजर और फ्यूनिकल, ये तीनों जो है ना, ये एक स्ट्रेट लाइन में होते हैं। डायग्राम देखो, ये देखो माइक्रोपाइल, ये हो गया माइक्रोपाइल, ये हो गया फ्यूनिकल और ये हो गया चैलेजा। ये देखो, ये तीनों एक स्ट्रेट लाइन में है, ठीक है, ये तीनों एक स्ट्रेट लाइन में है। तो ये कौन सा टाइप का Ovule हो गया? ये हो गया ऑर्थोट्रोपस Ovule, ठीक है, जिसमें माइक्रोपाइल, चैलेजल और फ्यूनिकल एक स्ट्रेट लाइन में प्रेजेंट रहेंगे, ठीक है। ये किसमें किसमें पाए जाएँगे ऐसे ओव्यूल्स? पाइपर में, पॉलीगोनम में और साइकस में, ठीक है। समझ गए ऑर्थोट्रोपस Ovule? ये देखो, अब सेकेंड टाइप है एनाट्रोपस Ovule. ये इसमें क्या होता है, ये Ovule जो है 180 डिग्री एंगल पर टर्न हो जाता है, ठीक है। इसे इन्वर्टेड Ovule भी कहते हैं और 82% एंजियोस्पर्म में एनाट्रोपस Ovule पाया जाता है। ये देखो, ये है एनाट्रोपस Ovule जो कि आपके बुक में दिया हुआ है, ठीक है। एनाट्रोपस मतलब आप समझ लो उल्टा Ovule, ठीक है, ऐसा समझ लो उल्टा Ovule, ओके। ये देखो 180 डिग्री टर्न हो गया, ये हो गया उल्टा Ovule, ठीक है। ये किसमें किसमें पाया जाएगा? पाया जाएगा हेलियंथस में और ट्राइडैक्स में, ठीक है। इसके टाइप और एग्जाम्पल आप अच्छे से याद रखना, ओके। Then Hemy anatropous, जिसमें Ovule जो है फ्यूनिकल पर 90 डिग्री एंगल पर टर्न हो जाएगा, ठीक है। Ovule फ्यूनिकल पे 90 डिग्री के एंगल पर टर्न हो जाएगा। रुको दिखाती हूँ डायग्राम। ये देखो, ये है ना, ये हो गया फ्यूनिकल, इस पे 90 डिग्री टर्न हो गया है ये Ovule, है ना। इसे याद ऐसे रखो, ये देखो ये है एनाट्रोपस, ये तो उल्टा Ovule हो गया, ठीक है। इसको अपोजिट करेगा तो सीधा हो जाएगा। ये वाला जो आप डायग्राम देख रहे हो ये है Ovule, उल्टा Ovule है, ठीक है, इसे एनाट्रोपस Ovule कहते हैं। ये कितना डिग्री घुमा था? ये 180 डिग्री घुमा हुआ है, ठीक है। और उसके बाद हेमी एनाट्रोपस, हेमी मतलब क्या होता है? हाफ होता है। 180 का हाफ कितना हुआ? 90 हुआ, ठीक है। तो ये Ovule जो है ये पूरा ही उल्टा है, ठीक है, ये Ovule पूरा ही उल्टा है, ये Ovule आधा है, आधा ही पलटा है, ठीक है, आधा ही टर्न हुआ है, यानी 90 डिग्री टर्न हुआ है फ्यूनिकल पर, ठीक है। ऐसे भी आप याद रख सकते हो, हेमी मतलब हो गया हाफ, ओके। तो एनाट्रोपस का हाफ, ठीक है, एनाट्रोपस में Ovule पूरा उल्टा मुड़ जाता है, हेमी एनाट्रोपस में 90 डिग्री पर होता है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या हो गया? रेननक्यूलस, ओके, इसका एग्जाम्पल हो गया रेननक्यूलस। Then last type है एम्फीट्रोपस Ovule.
ये Ovule जो है ना, हॉर्स शू आपने देखा है, ठीक है, घोड़े की नाल जिसे कहते हैं हॉर्स शू, ठीक है। हेमी एम्फीट्रोपस Ovule जो है ना, हॉर्स शू शेप का ही दिखेगा आपको। देखो ovule as well as embryo sac, ovule और एम्ब्रियो सैक दोनों जो है वो हॉर्स शू के तरह मुड़ जाएँगे, ठीक है, हॉर्स शू के तरह मुड़ जाएँगे। ये देखो डायग्राम, देखो ये Ovule और ये एम्ब्रियो सैक दोनों हॉर्स शू के तरह मुड़ गए ना, ठीक है। ये Ovule कौन सा हो गया, एम्फीट्रोपस Ovule हो गया। किसमें किसमें पाया जाएगा, पूपी और एलिज्मा, ठीक है। तो ये हो गए टाइप्स ऑफ ओव्यूल्स। अब थोड़ी एनसीईआरटी देख लेते हैं, ओके। ये देखो, arising from the placenta are megasporangia commonly called ovules. Placenta से अराइज होते हैं ओव्यूल्स, है ना। फिर the number of ovules in an ovary may be one to many. एक ओवरी में या तो एक Ovule पाए जाएँगे या एक से ज़्यादा ओव्यूल्स पाए जाएँगे, ठीक है। ओवरी क्या हो गया, फ्यूचर का फ्रूट। Ovule क्या हो गया, फ्यूचर का सीड, ठीक है। अब the megasporangium ovule, megasporangium, megaspore को बनाने वाला चेम्बर कौन है, Ovule है, ओके। Ovule क्या है, एक स्मॉल स्ट्रक्चर है जो कि प्लेसेंटा से अटैच रहता है फ्यूनिकल के थ्रू। ये तो हमने पढ़ा अभी जब हमने Ovule का स्ट्रक्चर देखा था तो, है ना। यहाँ ये देखो, Ovule प्लेसेंटा से कनेक्टेड रहता है फ्यूनिकल के थ्रू, ठीक है। इसके बाद देखते हैं क्या है। अब body of ovule fuses with funicle in the region of hilum. Ovule जिस पॉइंट पर फ्यूनिकल से कनेक्ट करता है उस पॉइंट को कहते हैं hilum. Thus hilum represents the junction between ovule and funicle, ठीक है। हिलम क्या हो गया, junction between funicle and ovule, okay. Each ovule has one और टू प्रोटेक्टिव एनवेलप्स कॉल्ड इंटेग्यूमेंट्स। हर Ovule में एक या दो इंटेग्यूमेंट्स होते हैं जो कि Ovule की प्रोटेक्शन करते हैं, ठीक है। आगे जाके ये सीड कवर बनते हैं, सीड कोट कह लो या सीड कवर कह लो, ठीक है। Integuments encircle the nucellus except at the tip where a small opening called micropyle is organise, ठीक है। पूरे Ovule को इंटेग्यूमेंट्स कवर करते हैं, ओके, न्यूसेलस को कवर करते हैं एक पॉइंट पर छोड़ के, और उस पॉइंट पर जहाँ पर इंटेग्यूमेंट्स एब्सेंट होते हैं उस पॉइंट को कहते हैं माइक्रोपाइल एंड, ओके। यहीं से पॉलन ट्यूब की एंट्री होती है, माइक्रोपाइल एंड से पॉलन ट्यूब की एंट्री होती है और पॉलन ट्यूब से पॉलन ग्रेन्स रिलीज होते हैं, जिसमें से फिर मेल गैमेट रिलीज होता है, फर्टिलाइजेशन होता है। ओके, ये आपको फर्टिलाइजेशन में अच्छे से समझ में आ जाएगा। माइक्रोपाइल एंड के ऑपोजिट कौन सा एंड प्रेजेंट रहता है? चैलेजल एंड, ठीक है, जो कि रिप्रेजेंट करता है basal part of ovule. Okay, enclosed within the integuments is a mass of cell called nucellus. Integuments के अंदर क्या पाया जाता है? न्यूसेलस पाया जाता है। न्यूसेलस क्या है? मास ऑफ सेल्स है। इसमें बहुत सारी डिप्लॉइड सेल्स प्रेजेंट रहती है, मैंने अभी बताया, ठीक है। इसमें बहुत सारी डिप्लॉइड सेल्स प्रेजेंट रहती है, किसमें? न्यूसेलस में। अब न्यूसेलस के सेल्स के पास क्या होता है? एबंडेंट रिजर्व फूड मटेरियल, अच्छे खासे अमाउंट में फूड मटेरियल प्रेजेंट रहता है न्यूसेलस के पास। और न्यूसेलस में क्या पाया जाता है? एम्ब्रियो सैक या फीमेल गैमीटोफाइट। फिलहाल इसे माइक्रोस्पोरेंजियम कह लो। जब इसमें फीमेल गैमीट बन जाएगा, ठीक है, जब फीमेल गैमीट बन जाएगा तब ये एम्ब्रियो सैक कहलाता है। ओके, जब तक फीमेल गैमीट नहीं बना है तब तक आप इसे फीमेल गैमीटोफाइट ही कहो या Megasporangium कहो या Ovule कहो, लेकिन जब फीमेल गैमीट बन जाता है तब इसे कहेंगे हम embryo sac. Okay, an ovule generally has a single embryo sac formed from a megaspore. ये आगे हम पढ़ेंगे, ओके, कि एम्ब्रियो सैक कैसे बनता है न्यूसेलस में, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आ गया, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको Ovule का स्ट्रक्चर और पोजीशन के बेस्ड पर Ovule के टाइप्स कितने हो गए, ठीक है। तो video पसंद आए तो like करें, अपने फ्रेंड्स के साथ share करें ताकि उन्हें भी Ovule के स्ट्रक्चर के बारे में पता चल सके, ओके, समझ आ सके, कोई डाउट हो तो क्लियर हो सके। और अपने चैनल Unionpathsala को subscribe करना ना भूलें। Thank you, bye bye, take care.